मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं Richa आपकी हिंदी शिक्षिका केंद्रीय विद्यालय क्रमांक टू ITANAGar से। बच्चों, जैसा कि आप सभी को पहले ही विदित है, हम अपनी कक्षाओं को ऑनलाइन माध्यम से शुरू कर रहे हैं। बच्चों, कोरोना काल को देखते हुए N C E R T, C B S E जैसी शैक्षिक संस्थाओं ने हमारे लिए एक वैकल्पिक शैक्षिक क्रियाकलाप या अल्टरनेटिव एकेडमिक एक्टिविटी का एक कैलेंडर बनाया है। हम सभी को इस कोरोना काल में अपनी पुस्तक से हटकर कुछ छोटी-छोटी क्रियाकलाप करनी है ताकि हम अपने पढ़ाई की रेलगाड़ी को पटरी पे लाकर जैसा ध्यानपूर्वक चला सके, ताकि हम अपने पढ़ाई से पीछे ना रह सकें। तो बच्चों, आपसे हम अपनी पाठ्य पुस्तक से ज़्यादा इन छोटी-छोटी क्रियाकलाप को करेंगे जो हमें एन सी ई आर टी और सी बी एस ई ने प्रदान की है। आज कक्षा दो हिंदी के लिए मैं सप्ताह छः की एक एक्टिविटी शब्दों की सूची कराऊंगी। बच्चों, हम आगे बढ़ते हैं अपनी वैकल्पिक शैक्षिक क्रियाकलाप की ओर। इस सप्ताह की पहली एक्टिविटी है प्रतिदिन दस दस शब्दों की सूची बच्चों को दीजिए। हमें हिंदी के दस शब्दों की सूची बच्चों को देनी है। उन्हें इन शब्दों को स्वर एवं व्यंजन वर्ण रूपी खानों में सजाने के लिए कहिए। बच्चों को वो शब्द जो स्वर वाले स्वर में तथा व्यंजन वाले व्यंजन में लगाने हैं। चलो पहले हम जानते हैं कि स्वर और व्यंजन होता क्या है। आप सभी ने कक्षा वन में जब एडमिशन लिया होगा या उससे पहले भी इन छोटे-छोटे वर्णों को देखा होगा। स्वर वह वर्ण होते हैं जिन्हें हम बिना रुकावट के, जिन्हें हम मात्रा भी कह सकते हैं, जैसे आ की मात्रा, ई की मात्रा। तो बच्चों, सामने मैंने आपके सामने कुछ स्वर और व्यंजनों को अलग कर करके लिखा है, आप इसे ध्यानपूर्वक देखिए। स्वर होते हैं अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ए, ओ, ओ। ये सब आप अपनी पहली कक्षा में या उससे पहले भी पढ़ चुके हैं। हमारे व्यंजन इस प्रकार हैं: क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ण, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, स, ह। इन स्वर और व्यंजनों से आप पहले ही परिचित होंगे, फिर भी एक बार फिर से ऊपर ये हमारे स्वर हैं और जो ये हैं बेटा क से लेकर य ज्ञानी तक हमारे व्यंजन हैं।
आप सभी को कुछ शब्दों की सूची दी जाएँगी। आपको इनमें से स्वर वाले शब्द और व्यंजन वाले शब्दों को अलग अलग खानों में लिखना है। बच्चों, आपके सामने शब्दों की सूची प्रस्तुत है, जैसे कमल, आम, मोहन, पतंग, कूदना, हवा, इमली, औरत, बादल, पानी, मोबाइल, बोतल, एक, ईख, हाथी, रात। मैंने आपके सामने बहुत सारे शब्द दिए हैं। आपको इन शब्दों को सब प्रथम ध्यानपूर्वक पढ़ना है। सबसे पहले आपको इन्हें पढ़ना है और देखना है कि कौन सा शब्द स्वर से शुरू होता है। स्वर अर्थात मात्रा वाले शब्द, जिन्हें हम मात्रा भी बोलते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ ऊ, ए ए, ओ ओ। कौन सा शब्द स्वर से शुरू होता है, कौन सा शब्द व्यंजन से शुरू होता है। जैसे व्यंजन क, ख, ग, घ, ड, च, छ, ज, झ, ड। इन्हीं शब्दों को देखकर आपको अलग अलग करना है। जैसे हमारा पहला शब्द है कमल, क म ल, वो क से शुरू होता है। क जो है वो हमारी व्यंजन तालिका में आता है, तो कमल को हम व्यंजन सूची में लिखेंगे। आपको ऐसे ही दो सूची बना लेनी है, वर्ग सूची, एक स्वर की एक व्यंजन की। कमल जो हमारा पहला वर्ड है वो व्यंजन तालिका में आता है, इसीलिए मैंने इसे व्यंजन तालिका में लिखा। हमारा दूसरा शब्द है आम। आम अ से शुरू होता है और आ जो है वो स्वर तालिका में आता है, तो इस शब्द को हम स्वर के अंदर लिखेंगे। ऐसे ही हमारा तीसरा शब्द है मोहन, म से शुरू होता है, माँ हमारा व्यंजन तालिका में आता है, तो हम मोहन को भी व्यंजन में लिखेंगे। बच्चों, आपको इन शब्दों को ध्यानपूर्वक पढ़ के इन्हें इन तालिका में सजाना है। आपका आज का होमवर्क है कि स्वर और व्यंजन से शुरू होने वाले शब्दों को अलग अलग तालिका में समझा सज लिखो, अलग अलग खानों में लिखो। आपका आज का होमवर्क ये है। आप मुझे इस होमवर्क को करके मेरे पर्सनल नंबर पर सेंड कीजिए। इन शब्दों को स्वर से शुरू होने वाले और व्यंजन से शुरू होने वाले शब्दों को अलग अलग तालिका में समझाइए। धन्यवाद। अपनी आप ध्यानपूर्वक इस।